प्रवर्तन निदेशालय के क्षेत्रीय कार्यालय में मंगलवार की सुबह 11 बजे आईएएस अधिकारी Pooja Singhal Honda City car से पहुंची। ईडी ने सोमवार को उन्हें सम्मन कर क्षेत्रीय कार्यालय बुलाया था। ईडी दफ्तर पहुंचने के बाद आईएएस पूजा सिंघल खामोश दिखी। उन्होंने मीडिया के किसी भी सवाल का जवाब नहीं दिया। उनके चेहरे पर तनाव स्पष्ट दिख रहा था। वह ईडी दफ्तर पहुंचते ही पूछताछ वाले कैमरे की तरफ चली गई। जानकारी के अनुसार 6 मई को आईएएस पूजा सिंघल से जुड़े 25 ठिकानों में छापेमारी हुई थी। इसके बाद शनिवार 7 मई को चार्टर्ड अकाउंटेंट सुमन कुमार सिंह को ईडी ने न्यायिक हिरासत में ले लिया था। रविवार और सोमवार को ईडी के अधिकारियों ने सीए सुमन कुमार सिंह और पूजा सिंघल के पति अभिषेक झा से 23 घंटे तक पूछताछ की थी। पूछताछ का सिलसिला आज तीसरे दिन भी क्षेत्रीय कार्यालय में जारी है। आज की पूछताछ में आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल का शामिल होना ही महत्वपूर्ण है। प्रवर्तन निदेशालय की कार्रवाई को देखते हुए आईएएस पूजा सिंघल अनऑफिशियली छुट्टी पर भेजी गई है। 6 मई को ईडी की छापेमारी देश भर के 25 ठिकानों पर हुई थी। इतना ही नहीं, 6 मई के बाद से लगातार पांचवें दिन भी ईडी की तरफ से सीए सुमन कुमार सिंह से पूछताछ जारी है। वहीं आज तीसरे दिन पल्स हॉस्पिटल के सीएमडी अभिषेक झा से पूछताछ हो रही है। कार्मिक प्रशासनिक और राजभाषा विभाग के सूत्रों ने बताया कि 31 मई तक आईएएस पूजा सिंघल को छुट्टी पर भेजा गया है, लेकिन इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। पर अक्सर सीबीआई और ईडी से जुड़े मामलों से संबंधित आरोपी अधिकारी को छुट्टी पर भेजे जाने की बातें कही जाती है। ऐसा ही आईएएस पूजा सिंघल के साथ भी हुआ है। राज्य के मुख्य सचिव ने कहा है कि 31 मई तक पूजा सिंघल छुट्टी पर है।
अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आने वाली देश विदेश की खबरें आपको मिलती रहे।
Swadesh Vaani.